साथियों, डेरी सेक्टर में जिन पशुपानलों को लाब हो रहा है, उसमें से जादातर छोटे किसानी है। किसी के पास तीन पशुई हैं, चार पशुई हैं, किसी के पास 5, किसी के पास 7 और ऐसा करीब परीब पूरे देश में ही है। यहां कच्च की बन्नी भैस यह हमारी बन्नी भैस तो दुनिया में अपना नाम कमा रही है। कच्च में तापमान चाहे 45 डिगरी हो या फिर तापमान सुन्य से नीचे हो बन्नी भैस आराम से सब कुछ सहती है और जबार मौज से रहती है। इसे पानी भी कम चाहिए और चारे के लिए वो दूर दूर तक चल करके जाने में बन्नी की भैस को कोई दिकप नहीं होती है। एक दिन में यह भैस और सतन करीब करीब 15 लीटर दूद देती है और इससे सालाना कमाई 2-3 लाख रुपे तक की होती है। मुझे बताया गया है कि अभी हाल में ही एक बन्नी भैस पांच लाख रुपिये से भी जादा में भी की है। देश के और लोग सुनते होंगे उनको आश्यर होगा। बन्नी की भैस पांच लाख रुपिया। यानि जितने में दो छोटी कार खरीद हैं इतने में बन्नी की एक भैस मिलती है। साथियों, साल 2010 में बन्नी भैस को राश्ट्री माननेता भी मिली थी। आजाती के बाद भैस की ये पहली ब्रीड थी जिसे राश्ट्री स्तर पर इस तरह की माननेता मिली। साथियों, बन्नी बैंस के दूद का कारोबार और उसके लिए बनी व्यवस्ता यहां कश्मे बहुत सफल रही है, देश में बाकी जगह पर भी दूद उत्पादक और दूद का व्यवसाय करने वाला प्राइवेट और कोपरेटिव सेक्टर दोनों एक दूसरे से जुड़े ह और एक बहतरीन सप्लाइचेन उनने खड़ी की है, इसी तरह फल सब्जी से जुड़े व्यवसाय में भी जादातार बाजारों पर सरकारों का सीधा दखल नहीं है, साथियों, यह उदान में विस्तार से इसलिए दे रहा हूं, क्योंकि आजकल दिल्ली के आसपास किसानों क ब्रमित करने की बड़ी साजिस्ट चल रही है, उन्हें डराया जा रहा है कि नए कृसी सुधारों के बाद किसानों की जमीन पर दूसरे कबजा कर लेंगे, भाईयों, बहनों, मैं आप से जानता हूं, क्या कोई डेरी वाला आप से दूज लेना का कॉंट्रेक करता है, तो क्या आपके जमीन ले जाता है, क्या आपके प्रपर्टी उठाके ले जाता है, क्या, साथियों, हमारे देश में डेरी उद्योक का योगदान, क्रशी आर्थे ववस्ता के कुल मुल्य में 25 प्रतिसत से भी जादा है, ये योगदान करीब करीब 8 लाक करोड रुपिय होता ह है, दूद उत्पादन का कुल मुल्य, अनाज और दाल के कुल मुल्य से भी जादा होता है, इस ववस्ता में पशू पालकों को आजादी मिली हुई है, आज देश पूछ रहा है कि ऐसी ही आजादी, अनाज और दाल पैदा करने वाले, छोटे और सिमान के सानों को क्यों न मिलनी चाहिए, साथियो, हाल में हुए कुर्शी सुधारों की मांग बर्सों से की जा रहे थी, अनेक किसान संगठन भी पहले ही मांग करते थे कि अनाज को कहीं पर भी बेचने का विकल्ब दिया जाए, आज जो लोग भी पक्षमे बैट कर किसानों को ब्रमित कर रहे हैं, वो भी अपनी सरकार के समय इन कुर्शी सुधारों के समर्धन में थे, लेकिन अपनी सरकार के रहते वो निरने नहीं ले पाएं, किसानों को जुठे दिला से देते रहें, आज जब देश ने या इतियासिक कदम उठा लिया, तो यही लोग किसानों को ब्रमित करने में पिर एक बार कह रहा हूं बार बार दोहराता हूं कि उनकी हर संका के समाधान के लिए सरकार 2400 घंटे तयार है किसानों का हित पहले दिन से हमारी सरकार की सर्वोच्च प्राथ्फिक तवमसे एक रहा है खेती पर किसानों का खर्च कम हो उन्हें नए नए विकल्प मिले उनकी आए बड़े किसानों की मुश्किले कम हो इसके लिए हमने निरंतर काम किया है मुझे भी स्वास है हमारी सरकार की इमानदार नियत हमारी सरकार की इमानदार प्रयास और जिसको करीब करीब पुरी देश ने आशिरवाद दिये है देश के हर कौने के किसानों ने आशिरवाद दिये है मुझे विश्वास है कि किसानों के आशिरवाद की ये ताकत देश भर के किसानों के आशिरवाद की ताकत जो ब्रह्म फ्यलाने वाले लोग है जो राज रीती करने पर तुले हुए लोग है जो किसानों के कंदे पर बंद्लू के फोड़ रहे हैं देश के सारे जांगरू किसान उनको भी परास करके रहेंगे